डिस्कस करते हैं transistor के बारे में। देखो जो transistor है it is the combination of two P N junction. जो ट्रांजिशन होगा वो क्या होगा, combination of two P N junction. इसके अंदर हमारे पास दो पी एन जंक्शन होंगे। दो पी एन जंक्शन कैसे होंगे, देखो दो पी एन जंक्शन कैसे होंगे, इसके पास हमारे पास तीन टाइप के सेमीकंडक्टर होंगे, तीन सेमीकंडक्टर होंगे, इनको आपस में हम फ्यूज़ करेंगे, ठीक है। ये पी टाइप का होगा, ये एन टाइप का होगा, ये पी टाइप का होगा। transistor बेसिकली दो टाइप के होंगे हमारे पास, टू टाइप ऑफ transistor, ठीक है। जो transistor है वो दो टाइप के होंगे, ठीक है, पी एन पी और एन पी एन। एक होगा हमारे पास N P N, N P N, दो टाइप के transistor. और यहाँ पे देखो दो जंक्शन बन रहे हैं, इसलिए हम कह देते हैं टू पी एन जंक्शन है transistor के अंदर, क्योंकि यहाँ पे एक ये पी एन जंक्शन बन रहा है और एक ये पी एन जंक्शन बन रहा है, ठीक है। तो टाइप दो कौन कौन से हैं, पहले टाइप में तो इसमें जो एन है, एन टाइप सेमीकंडक्टर है वो बीच में होगा दो पी टाइप सेमीकंडक्टर के। जो सेकंड पार्ट है, सेकंड टाइप है, उसमें पी टाइप सेमीकंडक्टर है वो दो एन टाइप सेमीकंडक्टर के बीच में होगा, ठीक है। दो टाइप के सेमीकंडक्टर होंगे। और जो मोस्ट ऑफनली सेमीकंडक्टर यूज़ किया जाता है वो N P N transistor use किया जाता है, ठीक है। क्यों एन पी एन यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसमें जो चार्ज कैरियर होंगे, मेजोरिटी चार्ज कैरियर होंगे वो इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे, इसलिए इसको हम ज़्यादा यूज़ करते हैं। इसमें जो मेजोरिटी चार्ज कैरियर होते हैं वो होल होते हैं, इसलिए इसको इतनी प्रेफरेंस नहीं मिलती है। इलेक्ट्रॉन जिसमें मेजोरिटी चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन हो उनको हम प्रेफरेंस ज़्यादा देते हैं, free electron majority charge carrier हो, ठीक है। तो ये हमारे पास दोनों टाइप हो गए transistor के। अब देखो इसकी जो थोड़ी सी जो कंस्ट्रक्शन है वो देख लेते हैं। transistor की कंस्ट्रक्शन क्या है, इसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, ठीक है। वैसे दिख ही रहा है इसमें कि तीन पार्ट होते हैं एक transistor के, ठीक है। जैसा यहाँ पे देख सकते हो तीन पार्ट है हमारे पास। जैसे एन पी एन transistor को हम लेते हैं एन पी एन, ठीक है। इस पार्ट को हम कहते हैं एमीटर, इस पार्ट को हम कहेंगे बेस, और इस पार्ट को हम कहते हैं कलेक्टर। क्या डिफरेंस है इन तीनों पार्ट्स में? जो बेस होगा हमारा वो बहुत ज़्यादा थिन होगा, बहुत पतला होगा, ठीक है। जो एमीटर है और कलेक्टर है इनकी जो विड्थ है वो लगभग सेम होगी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो डोपिंग है एमीटर के अंदर जो डोपिंग होगी, डोपिंग मतलब जो कंसंट्रेशन होगी इम्प्योरिटीज़ की, जो नंबर ऑफ जो कैरियर की कंसंट्रेशन होगी वो काफ़ी हाई होगी, ठीक। और यहाँ जो डोपिंग होगी बेस में वो काफ़ी लो होगी, और जो कलेक्टर है उसमें जो डोपिंग होगी वो मॉडरेट होगी। इन दोनों के बीच की होगी। अब इसमें हैवी डोपिंग क्यों करते हैं, हैवी डोपिंग क्यों करते हैं, क्योंकि इसमें से चार्ज पार्टिकल निकल के यहाँ एंटर करेंगे, ठीक है, एन से पी में, एमीटर से चार्ज पार्टिकल निकलेंगे, बेस में जाएंगे, ठीक है, कुछ बेस में रिकम्बाइन होंगे, जो चार्ज पार्टिकल होंगे, जो कैरियर होंगे, कुछ बेस में रिकम रिकॉम्बिनेशन करेंगे और बाकी के चार्ज पार्टिकल है वो कलेक्टर में चले जाएंगे। कलेक्टर है वो उनको कलेक्ट करेगा, ठीक है। कलेक्टर का काम है जो चार्ज पार्टिकल एमीटर से आ रहे हैं उनको कलेक्ट करना, और एमीटर का काम है चार्ज पार्टिकल को ट्रांसफ़र करना। और बेस बेस है वो उसकी जो थिकनेस है वो थिन क्यों रखी जाती है, बहुत कम क्यों रखी जाती है, ताकि जो चार्ज पार्टिकल है वो ईजिली क्रॉस कर सके ईजिली क्रॉस कर सकें इसको, ठीक है, इसलिए इसकी थिकनेस है वो थोड़ी सी कम रखी जाती है। तो ये हमारे पास इसके जो कंस्ट्रक्शन होगी, जो मिडल सेक्शन है इसका वो बहुत ही ज़्यादा थिन होगा। एमीटर में क्या होगा, एमीटर में जो कैरियर्स होंगे जो हमारे वो होंगे इलेक्ट्रॉन एनपीएन transistor में। यदि हम पीएनपी transistor की बात करें तो हमारे जो कैरियर्स होंगे, चार्ज कैरियर जो या मेजोरिटी कैरियर्स होंगे वो होल होंगे। कलेक्टर की बात करें, कलेक्टर में भी सेम ही होगा, चार्ज कैरियर एनपीएन में इलेक्ट्रॉन होंगे, पीएनपी में होल होंगे। और जो बेस होगा, मिडल सेक्शन होगा, middle section which form two PN junction, यहाँ पे टू पीएन जंक्शन बनेंगे बिटवीन एमीटर एंड कलेक्टर, इसको बेस कहते हैं, ठीक है। इसको काफ़ी थिन रखा जाता है और इसकी जो डोपिंग है वो भी काफ़ी कम होती है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे वर्किंग ऑफ transistor की, ठीक है, transistor की वर्किंग के बारे में हम डिस्कस करते हैं। transistor की वर्किंग कैसे होती है, देखो ये हमारे पास मान लो एनपीएन transistor है, ये एनपीएन transistor है, ठीक है, ये ट्वेल्थ लेवल में तुमने पढ़ा भी होगा काफ़ी अच्छे से। ये एनपीएन transistor है, एनपीएन, एनपीएन में जो चार्ज कैरियर है इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, जो मेजोरिटी चार्ज कैरियर है वो इलेक्ट्रॉन है और जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर है वो होल है। पी में होल होंगे हमारे पास, या इसको ऐसे भी बना सकते हैं होल को हम डायरेक्ट, और एन में फिर इलेक्ट्रॉन होंगे। मेजोरिटी चार्ज कैरियर ये हम ड्रॉ कर रहे हैं, कोई आयन अभी ड्रॉ नहीं कर रहे। इसमें आयन पॉजिटिव आयन होंगे, ठीक है, जो आयन होंगे हमारे पास वो पॉजिटिव आयन होंगे, यदि बनाना चाहो तो बना लो। और इसमें जो आयन होंगे वो नेगेटिव आयन होंगे और यहाँ पे पॉजिटिव आयन होंगे, सभी में बना लो। अब देखो इसमें वर्किंग कैसे होगी, इसको कैसे हम बायस करें, कैसे इसको कनेक्ट करें। हमने देखा था भाई जो पीएन जंक्शन है उसको दो टाइप से हम बायस कर सकते हैं, या तो रिवर्स बायस या फॉरवर्ड बायस। पी पॉजिटिव से जुड़ा हो तो फॉरवर्ड बायस होगा और पी नेगेटिव से जुड़ा हो तो रिवर्स बायस होगा। अब यहाँ पे दो जंक्शन है, इस इस पार्ट को हम कहेंगे इनपुट सर्किट। ये जो पार्ट होगा हमारा वो होगा इनपुट सर्किट। यहाँ पे हम अपनी इनपुट है वो अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो पार्ट होगा हमारा, ये जो वाला पार्ट होगा ये होगा हमारा आउटपुट सर्किट।
तो इनपुट हम इस साइड से अप्लाई करेंगे, आउटपुट हम यहाँ से लेंगे। लेकिन इनपुट और आउटपुट लेने के लिए transistor को ऑन भी करना पड़ेगा। transistor को ऑन स्टेट में रखने के लिए क्या करना होगा हमें, जो हमारा इनपुट सर्किट है, ये वाला जो जंक्शन है, इसको हम रखेंगे फॉरवर्ड बायस में। इसको फॉरवर्ड बायस में रखने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें एन को नेगेटिव से जोड़ना पड़ेगा, पी को पॉजिटिव से जोड़ना पड़ेगा। ये पी पार्ट है, इसको पॉजिटिव से जोड़ना पड़ेगा, एन को नेगेटिव से जोड़ना पड़ेगा। और जो हमारा आउटपुट सर्किट है, जो कलेक्टर और बेस है, उसको हमें रिवर्स बायस में जोड़ना होगा। रिवर्स में क्यों जोड़ना होगा वो अभी समझ में आ जाएगा तुम्हें। ये आ जाएगा हमारे पास, मतलब एन को हमें पॉजिटिव से जोड़ना है और पी को हमें नेगेटिव से जोड़ना है। ये जो वोल्टेज होगी ये होगी वी ई बी या वी बी ई लिख लो या वी ई बी लिख लो, क्योंकि एमीटर और बेस के बीच की वोल्टेज, ये एमीटर है ये बेस है, एमीटर और बेस के बीच की जो वोल्टेज है वी ई बी, और ये होगा हमारे पास वी सी बी, कलेक्टर और बेस के बीच की जो वोल्टेज होगी वी सी बी। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही हम यहाँ पे ये वोल्टेज अप्लाई करेंगे फॉरवर्ड बायस में, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को एक पुश मिलेगा, इलेक्ट्रॉन को पुश मिलेगा, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएंगे, बेस के अंदर जाएंगे। बेस रीजन बहुत ज़्यादा थिन होगा, कुछ इलेक्ट्रॉन है वो होल से रिकम्बाइन होंगे, होल से रिकम्बाइन होंगे तो यहाँ पे एक बेस करंट होगा हमारे पास में, ठीक है। यहाँ पे एक हमारे पास बेस करंट होगा जिस, जिसको हम कहेंगे आई बी, और यहाँ पे हमारे पास एक जो करंट होगा वो होगा एमीटर करंट, क्योंकि इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे, इलेक्ट्रॉन के फ्लो होने की वजह से एक करंट प्रोड्यूस होगा जिसे एमीटर करंट कहेंगे आई, ठीक है। अब लगभग हमारे जो इलेक्ट्रॉन, बहुत ही कम इलेक्ट्रॉन होंगे जो यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन करेंगे, होल के साथ कंबाइन करेंगे, रिकॉम्बिनेशन करेंगे, बहुत ही कम इलेक्ट्रॉन होंगे। उस रिकॉम्बिनेशन का क्या इफेक्ट होगा, एक बेस करंट हमारे पास फ्लो होगा उन रिकॉम्बिनेशन की वजह से, ठीक है, एक बेस करंट होगा हमारे पास। अब यहाँ पे क्या होगा, इस रीजन में, इस रीजन में जो मान लो 100 इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, 100 में से 5 रिकम्बाइन करके बाकी 95 इधर हमारे पास निकल के आएंगे। अब ये इलेक्ट्रॉन तो जा ही रहे हैं इधर, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन तो हमारे पास इधर जा ही रहे हैं, ठीक है। अब देखो इसको यदि रिवर्स बायस में लगाने का फ़ायदा क्या हुआ, यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन आ रहे थे एमीटर से, उनको एक अट्रैक्शन मिलेगा यहाँ से, ठीक है, उनको एक फोर्स लगेगा, उन पे एक, उन पे कौन सा फोर्स लगेगा, अट्रैक्शन फोर्स लगेगा, तो ये उन इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट करेगा, उन इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट करेगा, तभी एक इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे फ्लो बनेगा और यहाँ पे सर्किट के अंदर एक करंट फ्लो होगा। यहाँ पे जो हमारे पास करंट फ्लो होगा वो होगा आईसी, कलेक्टर करंट, ठीक है। यहाँ पे जो करंट फ्लो होगा इलेक्ट्रॉनों की वजह से वो होगा एक कलेक्टर करंट फ्लो होगा। अभी ये आईसी की डायरेक्शन ऐसे क्यों है, क्योंकि ये पॉजिटिव वोल्टेज है तो आईसी की ऐसी डायरेक्शन होगी, पॉजिटिव से निकलेगा करंट, इलेक्ट्रॉन इधर आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो करंट है हमारा वो आई इस साइड में होगा क्योंकि ये नेगेटिव वोल्टेज है, यहाँ पे आई होगा हमारे पास, ठीक है। और ये बेस होगा हमारे पास आई बी होगा, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास, ठीक है, ये हमने करंट जो ड्रॉ कर लिया भाई, जो इनपुट सर्किट है हमारा, जो कलेक्ट एमीटर और बेस है वो फॉरवर्ड बायस में होगा, और जो हमारा आउटपुट सर्किट है वो रिवर्स बायस में होगा। रिवर्स में क्यों होगा? क्योंकि उसको अट्रैक्शन चाहिए, इलेक्ट्रॉन को एक पाथ चाहिए। इलेक्ट्रॉन फ्लो कब करेंगे? जब यहाँ पे हमारे पास पॉजिटिव चार्ज होगा, तभी जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं उनको एक पाथ मिलेगा और वो यहाँ पे फ्लो होंगे। यदि इसको हम नेगेटिव कर दें, इसको हम नेगेटिव कर दें और ये भी फॉरवर्ड बायस में हो जाए, ये फॉरवर्ड बायस में हो जाए तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं उनको रिपल्शन मिलेगा। रिपल्शन मिलेगा तो रिपल्शन मिलने की वजह से क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे फ्लो नहीं हो पाएंगे, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे फ्लो नहीं हो पाएंगे, तो हमारा जो transistor है वो वर्क नहीं करेगा। इसका लेकिन यूज़ करते हैं, इस कंडीशन का भी हम यूज़ करते हैं, दोनों फॉरवर्ड बायस में हो, आउटपुट और इनपुट दोनों फॉरवर्ड में हो, एक फॉरवर्ड में हो एक रिवर्स में हो और दोनों रिवर्स में हो, इन दोनों क्वांटिटी का, इन दोनों जो ये जो दोनों transistor के हमारे पास ये जो फिनोमिना है फॉरवर्ड फॉरवर्ड रिवर्स रिवर्स, इसका हम यूज़ करते हैं स्विचिंग में, स्विच बनाने में। लेकिन transistor को एम्पलीफायर की तरह यूज़ करने के लिए हमें फॉरवर्ड रिवर्स का ही यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, फॉरवर्ड रिवर्स का ही यूज़ करना पड़ेगा। यदि तुम ये कहो भाई सर भाई रिवर्स फॉरवर्ड क्यों नहीं कर सकते, रिवर्स फॉरवर्ड कर लो, लेकिन फिर इनपुट यहाँ देनी पड़ेगी हमें, ये हमारा आउटपुट हो जाएगा, ठीक है। तो कलेक्टर को जो थोड़ा जो डोपिंग है वो एमीटर में इसलिए ही रखी जाती है ताकि जो नंबर ऑफ चार्ज कैरियर है वो ज़्यादा रहे, ठीक है, बेस से ज़्यादा नंबर ऑफ इम्प्योरिटी जो एटम है, क्योंकि वो कुछ रिकम्बाइन हो जाते हैं, कुछ रिकम्बाइन होने के बाद में क्या होता है, कुछ जो रिकम्बाइन होने के बाद में इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो जाती है, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन पहुँचे तो उनकी अच्छी खासी मात्रा हो, इसलिए जो डोपिंग है वो उसमें ज़्यादा रखी जाती है। कलेक्टर में ज़्यादा रखने की हमें डोपिंग ज़रूरत नहीं है, लेकिन एमीटर में डोपिंग है वो ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारी वर्किंग होगी इसकी transistor की, ठीक है। यहाँ पे जो करंट होगा हमारे पास, जो आई करंट होगा वो होगा हमारे पास आई बी प्लस आई सी, ये करंट की इक्वेशन होगी transistor की, ठीक है। जो transistor है वो एक्टिव रीजन में होगा, मतलब transistor वर्किंग स्टेट में होगा यदि उसका इनपुट फॉरवर्ड बायस में जुड़ा है और उसका जो आउटपुट है वो रिवर्स बायस में जुड़ा है, तो ये इसे हम कहेंगे transistor मतलब ऑन स्टेट में। अब transistor as a amplifier work कर सकता है, वो एम्पलीफायर कैसे वर्क करता है वो बाद में देखेंगे transistor एज ए एम्पलीफायर। लेकिन transistor की जो बाइसिंग है वो ये होनी चाहिए transistor को काम में लेने के लिए। जैसे जीनर डायोड को हमने काम में लेने के लिए उसकी बाइसिंग की थी कि जो जीनर वोल्टेज है उसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो जीनर वोल्टेज से ज़्यादा होनी चाहिए, तभी वो वोल्टेज रेगुलेशन के काम में आता है। उसी टाइप से जो transistor है उसको काम में लेने के लिए हमारे पास ये बाइसिंग होनी चाहिए। इनपुट हमारा फॉरवर्ड बाइस में होना चाहिए, आउटपुट हमारा रिवर्स बाइस में होना चाहिए। तो ये इसकी इक्वेशन होगी। इसके सिंबल ड्रॉ कर लेते हैं transistor के, दोनों transistor के। हमारे पास एन पी एन transistor है तो इसका सिंबल क्या होगा, ये एन पी एन है, एन पी एन, इसकी बाइसिंग हमें पता लग गई, ये नेगेटिव से जुड़ेगा, ये पॉजिटिव से जुड़ेगा, क्योंकि ये फॉरवर्ड जोड़ना है हमें, पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। और ये हमारे पास, इसे हमें रिवर्स में जोड़ना है, तो ये हमारा पॉजिटिव से जुड़ेगा, ये नेगेटिव से जुड़ेगा, ठीक है। और जो करंट फ्लो होगा वो यहाँ पे आई ई फ्लो होगा हमारे पास, यहाँ पे आई बी फ्लो होगा हमारे पास, और यहाँ पे आई सी फ्लो होगा। ये ऐसे करंट फ्लो होगा। तो इसका जो सिंबल होगा उसको हम इस टाइप से बनाते हैं सिंबल को। ये हमारा बेस हो गया, ये हमारा बेस हो गया, इसको बी से लिखते हैं, ये हमारा एमीटर हो गया, ये हमारा कलेक्टर हो गया। यहाँ से करंट है वो बाहर की तरफ जा रहा है, एन पी एन में करंट बाहर की तरफ है, ठीक है, बाहर की तरफ है करंट। और ये हमारा करंट यहाँ पे अंदर की तरफ है, यहाँ पे करंट बाहर की तरफ है, एन पी एन है ना, एन पी एन, ठीक। और यहाँ पे जो बेस करंट है वो इस साइड में है, कलेक्टर करंट इस साइड में है, तो एमीटर करंट इस साइड में होगा। या इसको ऐसे कनेक्ट कर दो यहाँ पे बैटरी से, यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास नेगेटिव पॉजिटिव, और यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास positive N P N negative positive, ठीक है। इस टाइप से ये इसका सिंबल होगा, ये वाला सिंबल। और यही पी एन पी यदि हम बनाएं, P N P, P N P में ये फॉरवर्ड बायस है तो इसको पॉजिटिव से जोड़ना है, इसको नेगेटिव से जोड़ना है, इसको रिवर्स बायस में रखना है तो इसको नेगेटिव से जोड़ना है, इसको पॉजिटिव से जोड़ना है, ठीक है। और इसका जो सिंबल बनेगा, हम इसमें जो करंट फ्लो होगा ये आई करंट फ्लो होगा, और यहाँ पे हमारे पास आई बी करंट फ्लो होगा, और ये हमारे पास आई सी करंट फ्लो होगा। इक्वेशन वही रहेगी, I equal to base current plus collector current. जो एमीटर करंट होगा वो होगा base current plus collector current, ठीक है। और ये होगा हमारे पास इसका जो सिंबल होगा, ये एमीटर होगा, ये कलेक्टर होगा, इसमें जो करंट है वो अंदर की तरफ होगा, ठीक है। पी एन पी में जो करंट है वो अंदर की तरफ होगा, आई करंट अंदर की तरफ फ्लो कर रहा है, ठीक है। और ये हमारे पास बेस करंट होगा, ये बाहर की तरफ होगा, कलेक्टर करंट भी बाहर की तरफ होगा, मतलब ये सिंबल होगा इसका, इस टाइप से इसका सिंबल होगा, ठीक है। कहीं पूछा नहीं जाता सिंबल, वैसे क्वेश्चन तुम्हें तो क्वेश्चन करना है, सिंबल पूछा नहीं जाता, पर सिंबल से तुम्हें आइडिया लग जाता है वो एन पी एन है या पी एन पी। इस टाइप से दिया हो, बाहर की तरफ एमीटर करंट बाहर की तरफ हो तो एन पी एन होगा, एमीटर करंट अंदर की तरफ हो तो वो पी एन पी होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं ट्रांजिस्टर कनेक्शन की। ट्रांजिस्टर कनेक्शन, देखो तीन टाइप के ट्रांजिस्टर के कनेक्शन होते हैं हमारे पास, कौन कौन से। पहला होता है कॉमन बेस कनेक्शन, तीन टाइप से इनको हम यूज़ में ले सकते हैं, कॉमन बेस कनेक्शन, और सबसे इफेक्टिव है वो भी देखेंगे कौन सा होगा। दूसरा होगा हमारे पास कॉमन एमीटर कनेक्शन, कॉमन एमीटर कनेक्शन। तीसरा होगा हमारे पास कॉमन कलेक्टर कनेक्शन। ये बहुत ही कम यूज़ होता है कॉमन कलेक्टर, सबसे ज़्यादा ये दोनों यूज़ होते हैं। ये अलग अलग इनके कनेक्शन। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे common base connection. Common base connection क्या है, ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। देखो common base connection, common base connection का मतलब जो बेस है उसको कॉमन रखा जाता है, ठीक है। जो हमारा बेस होगा, एनपीएन transistor की बात करते हैं मान लो हम, ठीक है, एनपीएन transistor की ही बात करते हैं। इस टाइप से हम ड्रॉ ऐसे ही करेंगे इसको, ठीक है। एनपीएन, ये पी हो गया, ये एन हो गया, ये एन हो गया, ठीक है। ये हमारे पास हुआ है, ये हमारे पास बेस है, बेस को हमने कॉमन रखा है, ठीक है, दोनों में इनपुट और आउटपुट सर्किट में बेस हमारा कॉमन है। यहाँ पे जो वोल्टेज होगी वो नेगेटिव पॉजिटिव होगी, और ये जो वोल्टेज होगी वी ई बी होगी हमारे पास, ठीक है। ये बेस है हमारे पास, और करंट है वो बाहर की तरफ फ्लो होगा, आई एन पी एन है क्योंकि। और यहाँ पे जो हमारे पास बाइसिंग होगी वो किस टाइप से होगी, यहाँ पे हमारे पास नेगेटिव होगी, यहाँ क्योंकि रिवर्स बाइस में रखना है इसको, ये पॉजिटिव होगी, ये नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है, क्योंकि इसको हमें रिवर्स बाइस में रखना है, तो ये ये रिवर्स बाइस है, और जो इनपुट सर्किट है वो हमारा ये फॉरवर्ड बायस है। मतलब transistor को वर्किंग एज ऑन स्टेट में रखने के लिए, मतलब एज ए वर्क करवाने के लिए, ठीक है, उसको फॉरवर्ड और रिवर्स बायस में हमें कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो वोल्टेज होगी वो होगी वी सी बी, ठीक है। इसमें जो चार्ज कैरियर है एमीटर में, एमीटर से जो चार्ज कैरियर है वो बेस में, इसमें देखो इसकी वर्किंग क्या होगी, जैसे ही हम वोल्टेज अप्लाई करेंगे एमीटर से जो चार्ज कैरियर होंगे इलेक्ट्रॉन, वो बेस की तरफ फ्लो करेंगे। कुछ चार्ज कैरियर है इनमें से वो रिकॉम्बिनेशन करेंगे, ठीक है, बेस में, और जिसकी वजह से हमारे पास बेस करंट होगा और बहुत ही स्मॉल बेस करंट होगा, और लगभग जो सभी इलेक्ट्रॉन होंगे वो हमारे कलेक्टर के थ्रू फ्लो होंगे। तो यहाँ पे एक पाथ बनेगा जिस वजह से हमारे पास जो टोटल करंट है वो फ्लो होगा हमारे पास। इसको हम यूज़ में लेते हैं transistor को, तो हमारा जो इनपुट सिग्नल होगा वो हम यहाँ अप्लाई करेंगे इनपुट सिग्नल हमारा, और जो आउटपुट लेंगे हम यहाँ पे एक लोड लगाएंगे, इसके क्रॉस हम यहाँ पे आउटपुट सिग्नल लेंगे, ठीक है। transistor को एज एम्पलीफायर यूज़ करते हैं, तो यहाँ से हम इनपुट सिग्नल देंगे, ठीक है। ये तो बाइसिंग के लिए है, ये तो transistor को ऑन स्टेट में रखने के लिए transistor को बाइसिंग किया है। अब यहाँ से इनपुट सिग्नल देंगे और यहाँ से आउटपुट सिग्नल निकालेंगे। तो इनपुट का आउटपुट कैसे निकलेगा वो हमें देखना है। पीएन जंक्शन में सिंपल हमने देख लिया था, पीएन जंक्शन में इनपुट देंगे तो आउटपुट कैसा होगा, जैसे क्लिपर और क्लैम्पर किए थे हमने, उनमें हमने डिस्कस किया था। लेकिन ट्रांजिस्टर में आउटपुट कैसा होगा वो हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। जो आउटपुट है वो एम्पलीफाई कितना होगा, किस टाइप से आउटपुट को हम एम्पलीफाई कर सकते हैं, इन, इनपुट जो इनपुट हम दे रहे हैं उसको कितना एम्पलीफाई हम कर सकते हैं, वो किस पे डिपेंड करता है, कैसे एम्पलीफाई होगा, वो सब चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखो यहाँ पे क्या होगा, अब हमारे पास जैसे ही हम यहाँ पे वोल्टेज अप्लाई करेंगे, जो हमारा करंट है, जो इलेक्ट्रॉन है वो एमीटर से बेस की तरफ मूव करेंगे, कुछ बेस में रिकॉम्बिनेशन करेंगे, जिसकी वजह से हमारे पास बेस करंट होगा। अब देखो यहाँ पे जो कुछ बेस के अंदर क्या होगा, जो बेस हमारे पास वो पी टाइप का है, तो यहाँ पे हमारे पास होल होंगे और कुछ माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन भी होंगे, जिसे हम माइनॉरिटी चार्ज कैरियर कहेंगे, ठीक है। माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी होंगे इसके अंदर, होल तो होंगे ही होंगे क्योंकि एक बेसिकली ये तो सेमीकंडक्टर है ना, इसके अंदर इम्प्योरिटी है तो होल तो है ही है इसके अंदर। होल के अलावा इसके पास क्या होगा, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी होंगे, ठीक है। यदि हम यदि हम अपने इनपुट वोल्टेज को अप्लाई नहीं करते हैं, वी ई बी की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं, फिर भी यदि हम इसको कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे एक करंट फ्लो होगा, एक, एक, एक लो करंट फ्लो होगा, यहाँ पे एक शॉर्ट करंट फ्लो होगा जिसकी वैल्यू बहुत कम होगी, जिसे लीकेज करंट कहेंगे हम, जिसे हम कहेंगे लीकेज करंट। और इसको हम कई बार आई, इसको लिख देते हैं, कई बार लीकेज करंट को हम आई सी बी ओ से भी लिख देते हैं। आई सी बी ओ से क्यों लिखते हैं, कॉमन जो कलेक्टर बेस पे, जो कलेक्टर और बेस के बीच में जो करंट है, ठीक है, कलेक्टर और बेस के बीच में जो करंट है, जब हमारा एमीटर ओपन है, जो एमीटर सर्किट है वो बेस से हम हटा हुआ है, मतलब वी ई बी ज़ीरो है, उस केस में हमारे पास एक लीकेज करंट होगा और इस सर्किट में एक करंट होगा, ठीक है। और जब इसको हम वी ई बी को बढ़ाते हैं, वोल्टेज को बढ़ाते हैं, तो फिर भी एक करंट आएगा हमारे पास जो कलेक्टर करंट होगा। तो यहाँ पे जो हमारे पास कलेक्टर करंट होगा वो होगा हमारे पास alpha I E plus some leakage current I C B O, ठीक है। जो हमारा टोटल, हमारा जो कलेक्टर करंट होगा टोटल, ये वो होगा हमारे पास अल्फा आई। देखो जो हमारा आई सी होगा वो आई से थोड़ा कम होगा, क्योंकि कुछ पार्ट है वो रिकम्बाइन कर रहा है, रिकॉम्बिनेशन हो रहा है बेस में, वो आई बी में फॉर्म हो रहा है, आई बी में जा रहा है कुछ करंट आई बी की फॉर्म में। हमने देखा था भाई जो आई था हमारे पास वो है आई बी प्लस आई सी, ठीक है। तो आई सी की जो आई ई है वो आई सी से कुछ ज़्यादा होगा, तो हम आई सी को, हम आई सी को हमने लिख दिया अल्फ़ा इंटू आई ई, आईसी को हमने लिख दिया अल्फ़ा, और अल्फ़ा की जो वैल्यू है वो वन से थोड़ी सी कम होगी अल्फ़ा की वैल्यू। तो यहाँ से हम अल्फ़ा डिफाइन कर सकते हैं आई सी अपॉन आई, और इसकी जो वैल्यू है वन से थोड़ी कम होगी। तो यहाँ से हम कह सकते हैं जो हमारा कलेक्टर करंट होगा आई सी, वो होगा alpha I plus some leakage current I C B O. I C B O का यहाँ पे जो मतलब है, आई सी बी ओ का जो फुल फॉर्म है यहाँ पे वो है कॉमन, जो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है collector base current, collector base current when emitter is opened. जब एमीटर ओपन है तो उस केस में कलेक्टर बेस करंट क्या है, इसे लीकेज करंट भी कह देते हैं। जब हमारी ये वोल्टेज जीरो है, एमीटर को हमने कनेक्ट ही, सिर्फ इसको ही हमने कनेक्ट, मतलब ये कह सकते हैं एक पी एन जंक्शन है जिसको रिवर्स बायस में कनेक्ट किया तो वहाँ पे एक लीकेज करंट होगा, स्मॉल लीकेज करंट होगा, ठीक है, वो आई सी बी ओ। तो टोटल आई सी होगा हमारे पास alpha I plus I C B O, ठीक है। और हमें पता है I equal to I C plus I B, तो ये वैल्यू पुट कर देंगे, आई सी आ जाएगा हमारे पास alpha I C plus I B plus I C B O, ठीक है। तो ये हमारे पास कलेक्टर करंट होगा, तो इसको हम लिख देंगे वन माइनस अल्फ़ा, इधर ले आएंगे इसको I C alpha I B plus I C B O, और आई सी आ जाएगा हमारे पास alpha upon one minus alpha I B plus one upon one minus alpha I C B O. ये हमारे पास टोटल कलेक्टर करंट होगा, ठीक है। यहाँ पे जो अल्फ़ा होगा हमारे पास, अल्फ़ा होगा रेशियो ऑफ, यहाँ पे जो अल्फ़ा होगा हमारे पास वो होगा ratio of I C upon I. यदि हम ए सी इनपुट सिग्नल अप्लाई करते हैं, ए सी अप्लाई करते हैं डी सी के जगह हम यदि हम ए सी इनपुट सिग्नल अप्लाई करते हैं तो हमारा जो अल्फ़ा होगा वो होगा delta I C, change in I C upon change in I, A C के केस में। और डी सी के केस में हम डायरेक्ट कह सकते हैं आई सी डिवाइड बाय आई, ये हमारे पास अल्फ़ा होगा, ठीक है। Change in collector to change in emitter at constant, at constant V C B, constant V C B के लिए हमारा आई सी और आई ई का जो रेशियो होगा वो अल्फ़ा होगा, ठीक है। फॉर कांस्टेंट वी सी बी के लिए जो हमारा, इसे एम्पलीफिकेशन फैक्टर भी कह देते हैं, एम्पलीफिकेशन फैक्टर, एम्पलीफिकेशन फैक्टर मतलब कांस्टेंट वी सी बी पर, कांस्टेंट वी सी बी मतलब ये कांस्टेंट रखना है हमें, वी सी बी को कांस्टेंट रखना है। कांस्टेंट वी सी बी पर जो हमारा आई सी और आई ई का जो रेशियो होगा वो अल्फ़ा होगा, करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर, ठीक है। करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर भी हम कह देते हैं इसको।
डीसी वैल्यू के लिए direct IC by I हो जाएगा, लेकिन यदि हम एसी अप्लाई कर रहे हैं हमारे पास, ठीक है, तो उसके लिए alpha delta IC upon delta IB होगा, change in current collector current upon change in emitter current, ठीक है। अब हम इसमें डिस्कस करते हैं इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है। जो कॉमन बेस हमारे पास transistor है, कॉमन बेस transistor, इसकी दो कैरेक्टरिस्टिक्स है हमारे पास, इसकी हमारे पास दो कैरेक्टरिस्टिक्स है। कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है? एक हो गई इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स और एक हो गई output characteristics. Input characteristics and output characteristics. Input characteristics क्या होगी? इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स में हम क्या करेंगे, हम हम इसमें डिस्कस करेंगे, हम ग्राफ प्लॉट करेंगे इनपुट करंट या एमीटर करंट आईई और जो हमारी इनपुट वोल्टेज है वी ई बी या वी बी ई, इसमें हम ग्राफ प्लॉट करेंगे at constant V C B. Constant V C B के लिए हम कांस्टेंट वी सी बी के लिए हम आई ई और वी ई बी में ग्राफ प्लॉट करेंगे। अब देखो हमें पता है वी बी की जैसे जैसे वैल्यू बढ़ेगी, वोल्टेज की जैसे जैसे वैल्यू हम बढ़ाएंगे, यहाँ पे देख सकते हो वी बी की जैसे जैसे हम वैल्यू बढ़ाएंगे हमारा एमीटर करंट बढ़ेगा, ठीक है। ये वोल्टेज हम जो अप्लाई कर रहे हैं, हमने देखा था फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, पी एन जंक्शन में एक वोल्टेज के बाद में जो करंट की वैल्यू लगातार बढ़ती है, ठीक है, आई की वैल्यू जैसे जैसे हम वोल्टेज बढ़ाते हैं लगातार बढ़ती है। और हमने जो आउटपुट सर्किट में जो वी सी बी है इसको कांस्टेंट रखा हुआ है, ठीक है। इस कांस्टेंट वैल्यू के लिए हमें जो ग्राफ मिलेगा वो लगभग ऐसा ग्राफ मिलेगा कांस्टेंट वी सी बी के लिए। मान लो जो वी सी बी की वैल्यू है वो वन वोल्ट है, यदि हम वी सी बी को बढ़ा देते हैं, वी सी बी को वन वोल्ट से हम टू वोल्ट कर देते हैं, फोर वोल्ट कर देते हैं, तो हमारा जो ग्राफ है वो कुछ इस टाइप से मिलने लग जाता है हमें। हायर वी सी बी पे हमारा जो ग्राफ है वो कुछ इस टाइप में मिलने लग जाएगा। वी सी बी की वैल्यू है यदि हम फोर वोल्ट कर दें, टेन वोल्ट कर दें, तो हमारा जो ग्राफ है, जो आई है हमारा, जो आई बढ़ रहा है उसका जो स्लोप है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा वी सी बी पॉजिटिव करने से, वी सी बी की वैल्यू बढ़ाने से। इसे हम कहेंगे इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स। इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स। अब ऐसा क्यों होता है हमारे पास, वी सी बी बढ़ाने से हमारा जो आई करंट है वो तेज़ी से बढ़ता है, ठीक है। वी सी बी बढ़ाने से हमारा जो आई करंट है वो तेज़ी से बढ़ता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वी सी बी की वैल्यू बढ़ाने से क्या होता है, जो अट्रैक्शन है कलेक्टर और बेस, कलेक्टर पे जो चार्ज कैरियर एमीटर से बेस की तरफ आ रहे हैं चार्ज कैरियर, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो जो चार्ज कैरियर एमीटर से बेस की तरफ आ रहे हैं उन पे अट्रैक्शन ज़्यादा लगने लग जाता है, ठीक है, उन पे अट्रैक्शन ज़्यादा लगने लग जाता है क्योंकि ये तो रिवर्स बायस में है, रिवर्स बायस में तो अट्रैक्शन ज़्यादा लगेगा यहाँ पे, ठीक है।
ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, तो अट्रैक्शन ज़्यादा लगेगा, इस वजह से जो करंट एमीटर करंट है वो तेज़ी से बढ़ता है, ठीक है। मतलब एक साथ दे रहा है ना ये, उसका जो चार्ज कैरियर आ रहे हैं उनको ये तेज़ी से लेके आ रहा है, मतलब एमीटर करंट है वो तेज़ी से बढ़ता है। जैसे जैसे वीसीबी की वैल्यू बढ़ाते हैं हम, एमीटर करंट हमारा तेज़ी से बढ़ता है। वीसीबी की मिनिमम, वीसीबी की वैल्यू जीरो है यदि हमारे पास, यदि वीसीबी जीरो है तो वो एक कांस्टेंट रेट से बढ़ता है, वो ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ता। लेकिन जैसे जैसे वीसीबी बढ़ाते हैं हम, वो तेज़ी से हमारे पास बढ़ने। अब वीसीबी की वैल्यू जीरो पे भी एमीटर करंट होगा वहाँ पे, ठीक है। वीसीबी की वैल्यू यदि जीरो है हमारे पास तो भी एमीटर करंट होगा। तो ये होगी हमारे पास इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स। वीसीबी की वैल्यू जैसे जैसे इंक्रीज करेंगे, हमारे जो आई की वैल्यू है, जो चेंज इन आई है विद वीईबी, वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा, स्लोप है काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगी। यदि वीसीबी की वैल्यू हमारे पास जीरो भी है, यदि हम शॉर्ट कर दें सर्किट को, जो रिवर्स हमारा सर्किट है, जो हमारा आउटपुट सर्किट है, यदि उसको शॉर्ट कर दें यहाँ से हम, यहाँ से यदि हम इसको शॉर्ट कर दें तो हमारे पास आईसी की वैल्यू हम कह सकते हैं जो ये हमारे पास इनपुट करेक्टरिस्टिक्स। देखो इसमें एक चीज़ और है, इसमें हम डिफाइन करते हैं जो इनपुट रेजिस्टेंस होगा हमारा, transistor का इनपुट रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा, इनपुट रेजिस्टेंस क्या होगा हमारे पास, change in V C B, sorry change in V E B upon, देखो हमारे रेजिस्टेंस की जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है, वोल्टेज अपॉन करंट। तो change in V E B, change in I E, ठीक है। वी ई बी मतलब वो एक्चुअल में हम कह सकते हैं जो स्लोप है उस ग्राफ की, ये इस ग्राफ की जो स्लोप है वही हमारा इनपुट रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। अब वी बी स्मॉल चेंज के लिए, बहुत ज़्यादा small change, small change of V E B के लिए हमारे पास काफ़ी लार्ज चेंज होगा करंट में, ठीक है। यदि वी बी की वैल्यू बहुत ज़्यादा स्मॉल है तो भी हमारा जो एमीटर करंट है वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज होगा। तो हम कह सकते हैं जो हमारा इनपुट रेजिस्टेंस है at constant V C B, constant V C B पे बात करें, जो हमारा इनपुट रेजिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होगा, small input resistance. Common base के केस में जो इनपुट रेजिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होगा, ठीक है। इनपुट रेजिस्टेंस काफ़ी हमारे पास स्मॉल होगा। तो ये हमारे पास है इनपुट करेक्टरिस्टिक्स। अब हम बात करते हैं यहाँ पे आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स की। आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स क्या है इसकी कॉमन बेस के लिए, आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स। देखो आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स क्या होगी हमारे पास। आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स में हम क्या करेंगे, हम जो आउटपुट सर्किट है हमारा, आउटपुट सर्किट में क्या है हमारे पास, एक कलेक्टर करंट है आईसी, एक कलेक्टर बेस वोल्टेज है, कलेक्टर बेस वोल्टेज है वीसीबी। इन दोनों में हम ग्राफ प्लॉट करेंगे एट कांस्टेंट आई।
Constant I constant I की वैल्यू रखेंगे तो कॉन्स्टेंट आई के लिए जो हमें ग्राफ मिलेगा यहाँ पे आईसी की जो वैल्यू मिलेगी, जो हमें ग्राफ मिलेगा वो इस टाइप से हमारे पास ग्राफ होंगे। ये मान लो हमारे पास ये जीरो है, यहाँ से हम जीरो शुरू कर रहे हैं तो हमें जो ग्राफ मिलेंगे वो कुछ इस टाइप से मिलेंगे, इस टाइप से, क्योंकि आईसी की वैल्यू वीसीबी की वैल्यू चाहिए मिनिमम है, ठीक है, वीसीबी की वैल्यू मिनिमम है, वहाँ पे भी आईसी की वैल्यू हमारी मैक्सिमम लेवल तक पहुँच जाएगी, वो आईई पे डिपेंड करेगा। आई यहाँ पे हमारे पास होगा let's say it is one milli ampere, और आई यहाँ पे होगा हमारे पास two milli ampere, three milli ampere, four milli ampere, ऐसे आई की वैल्यू हम बढ़ाते जाएंगे तो आईसी की वैल्यू हमारी बढ़ती जाएगी, क्योंकि हम कह सकते हैं जो आई है वो independent of independent of V C B है। जो हमारा आई है, एमिटर करंट है, वो इंडिपेंडेंट ऑफ वी सी बी है, वो वी सी बी पे डिपेंड नहीं कर रहा, ठीक है। जो उसकी आई की जो मैग्नीट्यूड है, आई का जो वैल्यू है आई की, हाँ वो उसके रेट को इंक्रीज़ कर रहा है वी सी बी। यदि वी सी बी की वैल्यू हम हाई करते जाएँ तो अभी देखा था हमने इनपुट सर्किट में उसके रेट को इंक्रीज़ कर रहा है, लेकिन उसके मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं कर रहा, मैग्नीट्यूड है वो इंडिपेंडेंट है वी सी बी का। और हमें पता है जो आई है वो आई सी से रिलेटेड है, आई सी प्लस आई, और जो बेस करंट है उसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होती है, लगभग जीरो ही ले लेते हैं हम बेस करंट की वैल्यू। यदि वी सी बी की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा हाई है, वी सी बी की वैल्यू यदि काफ़ी ज़्यादा हाई है तो उस केस में हम कह सकते हैं जो हमारा बेस करंट है वो लगभग नेग्लिजिबल होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होगा, ठीक है। कलेक्टर है बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा, जो एमिटर से होल आ रहे इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं उनको, वो बेस में रिकम्बाइन होंगे ही नहीं क्योंकि उन पर बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होगा, ठीक है। तो हम इस रीजन में हम कह सकते हैं जो हमारा आई होगा वही आई सी होगा इस रीजन में, इस रीजन में सैचुरेशन, इस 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 पार्ट, इस रीजन को हम कहते हैं एक्टिव रीजन। ये जो हमारा रीजन होगा वो होगा एक्टिव रीजन, ठीक है। इस रीजन को हम कहते हैं एक्टिव रीजन, जिसमें हमारा transistor है वो वर्क करता है। और आई की वैल्यू यदि हम जीरो कर दें, आई की वैल्यू यदि हम जीरो कर दें, आई की वैल्यू जीरो करने का क्या मतलब है? आई की वैल्यू जीरो करने का मतलब है हमने जो जो हमारा इनपुट सर्किट है उसमें वोल्टेज है हमने उसको जीरो कर दिया है, ठीक है। आई जीरो करने से हमारे पास जो आई सी होगा वो क्या है, वो अब सिर्फ लीकेज करंट बचेगा जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से है, ठीक है। आई तो जीरो हो गया, हमारे पास आई सी होता है alpha I plus I C B O, ये फॉर्मूला याद होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास सिर्फ एक लीकेज करंट बचेगा, जो इन जनरल लीकेज करंट होता है, रिवर्स बायस में जो लीकेज करंट होता है उसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होगी, कोई हाई वैल्यू नहीं होगी उसकी, ना के बराबर ही होगा वो भी, ठीक है, जो लीकेज करंट है। तो ये जो रीजन है, इस रीजन में, ये जो रीजन है जहाँ पे आई की वैल्यू जीरो है वो लगभग वी सी बी को कोइंसाइड करेगा। जैसे रिवर्स बायस में होता है ना, इस टाइप से, इस टाइप से जब तक ब्रेकडाउन नहीं आ जाता, ठीक है, तब तक वो इसको कोइंसाइड करेगा। फिर जब ब्रेकडाउन आ जाएगा वो एकदम से बढ़ जाएगा, लेकिन वो ब्रेकडाउन वाली कंडीशन हमें नहीं लानी है। उसकी वजह से क्या होगा, जो transistor है वो ख़राब हो जाएगा हमारा, ब्रेकडाउन आ गया तो। वो ये वाली जो लाइन है, ये वाला जो रीजन है नीचे वाला जिसमें आई लगभग जीरो है, इसे हम कहेंगे cut off region. Cut off region का मतलब है यहाँ पे जो आउटपुट सर्किट है वो तो रिवर्स बायस में है ही है, वो तो रिवर्स बायस है ही है आउटपुट सर्किट। हमारा जो इनपुट सर्किट होगा वो भी हम मान सकते हैं रिवर्स बायस में। क्यों मान सकते हैं? क्योंकि वहाँ पे हम अप्लाई नहीं कर रहे कोई भी वोल्टेज, तो वो एक्चुअल में रिवर्स बायस ही है, ठीक है। जीरो वोल्टेज का मतलब वो रिवर्स बायस ही है, ऑफ स्टेट में है। इनपुट जो सर्किट है वो भी रिवर्स, तो कट ऑफ रीजन में दोनों रिवर्स होंगे। अब यदि हम यदि हम जो हमारी वी सी बी वोल्टेज उसको नेगेटिव कर दें, वी सी बी वोल्टेज है, वी सी बी को यदि हम नेगेटिव कर दें, वी सी बी को नेगेटिव करने का मतलब हम जो इनपुट सर्किट है हमारा वो तो फॉरवर्ड में है ही है, इनपुट तो फॉरवर्ड में है, आउटपुट को भी हम फॉरवर्ड कर दें। वी सी बी को नेगेटिव करने का यही तो मतलब होगा, जो वी सी बी जिस डायरेक्शन में लगा था हमारा वोल्टेज उसको उल्टा कर दिया हमने, पोलैरिटी उसकी चेंज कर दी, तो इनपुट भी हमारा फॉरवर्ड में है और हमारा आउटपुट भी फॉरवर्ड बाय फॉरवर्ड बायस में है। अब यहाँ पे जो चार्ज कैरियर आ रहे थे बेस से निकल गए, एमिटर से बेस से फिर कलेक्टर में, अब वो चार्ज कैरियर को रिपल्शन मिलेगा, वो पास नहीं होंगे, वहाँ पे आईसी करंट जीरो हो जाएगा तुरंत। जैसे ही हमने नेगेटिव किया, देखो यहाँ पे वीसीबी जीरो तक तो ठीक है, जैसे ही वीसीबी को नेगेटिव किया ये करंट जीरो हो जाएगा। इस पार्ट को हम कहेंगे, इस रीजन को हम कहेंगे सैचुरेशन रीजन। जैसे ही वोल्टेज हमारी नेगेटिव से जीरो की तरफ बढ़ी, आईसी तुरंत इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही हमारी जो वोल्टेज वी सी बी है वो जैसे ही नेगेटिव से जीरो की तरफ मूव करेगी तो हमारा जो आईसी है वो तुरंत सैचुरेट हो जाएगा, तुरंत उसकी एक वैल्यू मिल जाएगी, आई के इक्वल मिल जाएगी, ठीक है। तो इस रीजन को हम कहेंगे सैचुरेशन रीजन। तो ये याद रखना सैचुरेशन रीजन में, तो ये तीन रीजन है हमारे पास। सैचुरेशन रीजन में हमारे पास जो transistor होगा उसमें इनपुट और आउटपुट दोनों फॉरवर्ड होंगे।
और कट ऑफ रीजन में दोनों रिवर्स होंगे। और हमारे एक्टिव रीजन में जहाँ पे हम उसको एम्पलीफायर की तरह यूज़ करते हैं वहाँ पे इनपुट फॉरवर्ड होगा और आउटपुट हमारा रिवर्स होगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। इनका यूज़ करते हैं हम स्विचिंग में, ट्रांजिस्टर एज ए स्विचिंग, इसका हम यूज़ करते हैं एम्पलीफायर में, ठीक है। तो ये हमारे पास है आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स। अब एक आउटपुट रेजिस्टेंस भी होगा हमारा, आउटपुट रेजिस्टेंस। आउटपुट रेजिस्टेंस क्या होगा हमारे पास, change in, change in V C B upon change in I C at constant I E. Constant I E के लिए change in V C B upon change in I C. I C में कोई चेंज नहीं होगा, यहाँ पे देख सकते हो। इस लिमिट की यदि हम बात करें, वी सी बी चेंज होता जाएगा, आई आई सी है वो एक टाइम पे सैचुरेट हो जाएगा, कोई चेंज नहीं होगा वहाँ पे, फिक्स वैल्यू होगी, आई ई पे डिपेंड करेगी। तो हमारा जो इनपुट आउटपुट रेजिस्टेंस होगा वो लगभग इन्फिनिटिव होगा, बहुत हाई हमारा जो आउटपुट रेजिस्टेंस है वो काफ़ी हाई होगा, ठीक है, वेरी हाई होगा। इनपुट रेजिस्टेंस वेरी स्मॉल होगा, ये याद रखना, इनपुट रेजिस्टेंस है वो काफ़ी स्मॉल होगा और जो आउटपुट रेजिस्टेंस है कॉमन बेस के केस में इज़ वेरी हाई, बहुत ज़्यादा हाई आउटपुट रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। हम कह सकते हैं several tens of kilo ohm, ठीक है, किलो ओम लगभग ये हो सकता है, और जो इनपुट रेजिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होगा। तो ये हमारे पास कॉमन बेस। अब हम डिस्कस करेंगे कॉमन एमीटर कनेक्शन, ठीक है। ये कॉमन बेस हो गया। अब हम डिस्कस करेंगे कॉमन एमीटर कनेक्शन। तो कॉमन एमीटर कनेक्शन क्या होगा हमारे पास, इसमें जो हमारा एमीटर है वो कॉमन होगा। इसको हम इस टाइप से ड्रॉ कर सकते हैं। मान लो एन पी एन ट्रांजिस्टर है, एन, ये पी है हमारे पास, ये एन है, ये हमारा कलेक्टर हो गया, ठीक है, ये हमारा एमीटर हो गया और ये हमारा बेस हो गया, ठीक है। एमीटर को हमने कॉमन रखना है, ठीक है, ये बेस है हमारे पास, ठीक है, ये हमारा इनपुट सर्किट हो जाएगा, यहाँ पे हम वोल्टेज अप्लाई कर देंगे, ये हमारा आउटपुट सर्किट हो जाएगा, यहाँ हम वोल्टेज अप्लाई कर देंगे। ये एमीटर हमारा कॉमन हो गया, ठीक है, दोनों में एमीटर हमारा कॉमन हो गया। अब इसको हमें फॉरवर्ड बायस में रखना है, फॉरवर्ड बायस में रखना है, इसका मतलब पी को पॉजिटिव से जोड़ो, एन को नेगेटिव से जोड़ो। ये हमारे पास जो वोल्टेज होगी ये होगी वी बी ई, या वी ई बी लिख लो या वी बी ई, ठीक है, बेस एमीटर वोल्टेज। और कलेक्टर इसको हमें पॉजिटिव से जोड़ना पड़ेगा, इसको नेगेटिव से, क्योंकि रिवर्स बायस में रखना है, तो एन को पॉजिटिव से जोड़ो और जो हमारा, ठीक है, ये हमारा नेगेटिव होगा यहाँ पे, ये पॉजिटिव होगा। तो ये जो कलेक्टर है वो पॉजिटिव से जुड़ा होना चाहिए, ये ग्राउंड है हमारा यहाँ पे, इसको ग्राउंड ले लेंगे हम, इसको ग्राउंड ले सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास, अब यहाँ पे क्या होगा हमारे पास, वही सेम कहानी तो वही है हमारे पास, एमीटर कॉमन रखा हमने, ठीक है। जब वोल्टेज अप्लाई करेंगे हम यहाँ पे, ठीक है, पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो वोल्टेज अप्लाई करने से क्या होगा, पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई करने से यहाँ पे, ठीक है, जैसे वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एक करंट फ्लो होगा, यहाँ पे हमारे पास जो करंट होगा वो आई करंट फ्लो होगा, ठीक है, एमीटर करंट, यहाँ पे बेस करंट फ्लो होगा और यहाँ पे हमारे पास कलेक्टर करंट फ्लो होगा। तो यहाँ पे जो आई होगा एमीटर करंट वो होगा आई बी प्लस आई सी, ठीक है, इक्वेशन वही रहेगी, आई होगा हमारे पास आई बी प्लस आई सी, ठीक है। जो एमीटर करंट है वो अभी भी सम होगा आई बी और आई सी का, ठीक है। या पी एन पी भी तुम ड्रॉ कर सकते हो, पी एन पी में जस्ट अपोजिट हो जाएगा, आई बी इधर जाएगा, आई सी इधर जाएगा। जैसे पी एन पी यदि हम ड्रॉ करना चाहें तो पी एन पी भी ड्रॉ कर सकते हैं। पी एन पी में ये हमारे पास नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, और ये हमारे पास नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। ये ग्राउंड कर दिया है यहाँ से, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव। तो यहाँ पे जो हमारा एमीटर होगा करंट वो इधर जाएगा, आई बी इधर जाएगा हमारा, और हमारा जो आई सी है वो इधर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी इक्वेशन सेम वैलिड होगी, आई बी प्लस आई सी, ठीक है। तो ये हमारे पास जो कनेक्शन होगा वो कॉमन एमीटर कनेक्शन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब हम डिफाइन करते हैं, यहाँ पे हमारा जो इनपुट करंट है वो बेस करंट है, इनपुट करंट है हमारा वो बेस करंट है, और जो आउटपुट करंट है हमारा वो कौन सा करंट है, कलेक्टर करंट है। पहले वाले केस में हमारा इनपुट करंट एमिटर करंट था और आउटपुट करंट हमारा कलेक्टर करंट था। यहाँ थोड़ा सा अपोजिट है, उल्टा है थोड़ा सा। अब यहाँ पे जो वहाँ पे हमने डिफाइन किया था अल्फा, अल्फा था हमारे पास आई सी अपॉन आई ई। यहाँ पे हम डिफाइन करेंगे बीटा, हमारे पास जो बीटा होगा वो होगा delta I C upon delta I B, delta I C upon delta I B at constant I कह सकते हैं। कॉन्स्टेंट आई के लिए जो हमारा change in delta I C इसको अपॉन डेल्टा आई बी, इसको भी एम्पलीफिकेशन फैक्टर कहेंगे हम बीटा, ठीक है। बीटा एम्पलीफिकेशन फैक्टर होगा हमारे पास इनपुट करंट, आउटपुट करंट और इनपुट करंट का जो रेशियो है हमारे पास, ठीक है। डीसी के लिए डायरेक्ट, फॉर डीसी वोल्टेज के लिए डायरेक्ट हमारे पास आईसी अपॉन आईबी हो जाएगा, या हम कह सकते हैं जो हमारा आईसी होगा वो होगा बीटा आईबी, ठीक है। आईसी होगा हमारे पास बीटा आईबी। तो बीटा और अल्फा में एक रिलेशन होता है, यहाँ पे हम रिलेशन निकालते हैं, relation between alpha and beta. क्या रिलेशन होता है, बीटा हमारे पास है देखो delta I C upon I B, alpha हमारे पास delta I C upon delta I, और हमें एक इक्वेशन पता है I is equal to I C plus I B, ये हमें इक्वेशन पता है, ठीक है। इसको डेल्टा आई लिख लो, इसको डेल्टा आई सी लिख लो, इसको डेल्टा आई बी लिख लो, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम डिवाइड कर देंगे। देखो यहाँ पे डेल्टा आई सी से इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन में ये वैल्यू हमें पुट करनी है, देखो ये वैल्यू हमें पुट करनी है, इस इन, इन टर्म्स की फॉर्म में हमें लेके आना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, डेल्टा आई सी से इस इक्वेशन को डिवाइड कर सकते हैं, delta I C, delta I C, delta I C, delta I C से इक्वेशन को हमने डिवाइड कर दिया, तो ये होगा हमारे पास delta I upon delta I C one by alpha, और ये one plus delta I B upon delta I C one by beta. तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, तो अल्फ़ा और बीटा में क्या रिलेशन आ जाएगा हमारे पास, जो बीटा आएगा हमारे पास वो आएगा हमारे पास वन माइनस, सॉरी जो बीटा आएगा हमारे पास one by alpha minus one, ठीक है, वन बाई बीटा। तो ये इसको लिख सकते हैं one minus alpha by alpha one by beta, तो बीटा आ जाएगा हमारे पास alpha upon one minus alpha. तो ये बीटा और अल्फ़ा में हमारे पास रिलेशन होगा, ठीक है। तो आउटपुट करंट हमारे पास जो कलेक्टर करंट होगा वो क्या होगा, in terms of beta and alpha, जो कलेक्टर करंट होगा हमारे पास आईसी, आईसी क्या होगा हमारे पास alpha I E plus I C B O, ठीक है, alpha I E plus I C B O, ये हमारे पास एक्सप्रेशन होता है, ठीक है। आई सी का कुछ लीकेज करंट होगा, ठीक है, I C B O leakage current plus alpha I E, ठीक है। यहाँ से हम लिख सकते हैं alpha I C plus I B I C B O, ठीक है, इसको लिख सकते हैं वन माइनस अल्फ़ा आई सी, और ये आ जाएगा alpha I B plus I C B O, ठीक है, ये लिख सकते हैं हम इसको। तो आई सी आ जाएगा हमारे पास alpha upon one minus alpha I B plus one by one minus alpha I C B O. I C B O leakage current है, ठीक है, जब हमारा इनपुट वोल्टेज है, जब कॉमन बेस के केस में जब हम बात कर रहे थे, जब हमारा एमिटर और बेस के बीच में वोल्टेज जीरो हो, तो उस केस में हमारे पास जो करंट होता है कलेक्टर और बेस के बीच में जो करंट होता है, ठीक है, तो वो हमारा आई सी बी ओ होता है, ठीक है, लीकेज करंट होता है जिसे हम लीकेज करंट कह देते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये हमारे पास है बीटा, ये हमारे पास बीटा, तो आई सी आ जाएगा beta I B प्लस इसको हम लिख देंगे बीटा प्लस वन रिलेशन से आई सी बी ओ, ठीक है। ये होगा हमारे पास बीटा प्लस वन, जो हमारा रिलेशन था बीटा और अल्फा में, ये रिलेशन याद रखना। यहाँ से हम इसको पुट कर देंगे बीटा प्लस वन, तो ये हमारे पास कलेक्टर करंट होगा यहाँ पे, ठीक है, ये हमारे पास कलेक्टर करंट होगा। देखो यहाँ पे यदि हम इसमें एक, एक पॉइंट और है नोट करने वाला, देखो यदि हम आई बी को जीरो लें, आई बी को यदि हम जीरो लें, आई बी को जीरो लेने का मतलब है हमारे जो वी बी ई वोल्टेज है, जो इनपुट वोल्टेज है वो जीरो है। मतलब हम कहें बेस को ओपन रखें, यदि हम बेस को इनपुट सर्किट को ओपन रखें तो हमारा आई सी क्या होगा, जो कलेक्टर करंट होगा वो होगा beta plus one I C B O, ठीक है, लीकेज करंट का बीटा प्लस वन टाइम, इसको हम कह देते हैं आई सी ई ओ। ये हमारा होगा collector to emitter voltage, collector to emitter current when base is open, collector to emitter current when base is open. Base open है तो कलेक्टर टू एमिटर हमारे पास जो करंट होगा वो क्या होगा, वो होगा आई सी ई ओ। अब ये होगा बीटा प्लस वन टाइम, ये उससे काफ़ी ज़्यादा लार्ज होगा हमारा, जो हम कह रहे हैं आई सी बी ओ, जो लीकेज करंट है उससे काफ़ी ज़्यादा लार्ज होगा। तो हम आई सी को अब लिख सकते हैं beta I B plus I C E O. तो ये भी हमारे पास एक कलेक्टर करंट का फॉर्मूला होगा, और आई सी ई ओ यहाँ पे होगा हमारे पास beta plus one time I C B O, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं one by one minus alpha time I C B O, ठीक है। ये हमारे पास होगा collector to emitter current when base is open, ठीक है। अब यहाँ पे भी हमारे पास दो टाइप की करेक्टरिस्टिक्स होगी, इनपुट करेक्टरिस्टिक्स और आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स। पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं इनपुट और आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स को, ठीक है। क्या है दोनों करेक्टरिस्टिक्स, इनपुट और आउटपुट। देखो इनपुट करेक्टरिस्टिक्स क्या होगी हमारे पास, इनपुट करेक्टरिस्टिक्स ग्राफ ड्रॉ कर देता हूँ पहले मैं दोनों के। इनपुट करेक्टरिस्टिक्स में क्या होगा, हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे किसमें किसमें, आई बी और वी बी ई में, ठीक है। बेस करंट, सॉरी हाँ आई बी बेस करंट और हम ड्रॉ करेंगे वी बी ई में, ठीक है। और कॉन्स्टेंट रखेंगे, कॉन्स्टेंट क्या रखेंगे, कॉन्स्टेंट रखेंगे वी सी वी सी ई हम कांस्टेंट रखेंगे, ठीक है। और आई बी की जो वैल्यू होगी वो माइक्रो एम्पियर में होगी। जो आई सी और आई ई होता है हमारे पास वो लगभग मिली एम्पियर में होता है, और जो आई बी होता है वो माइक्रो एम्पियर में, काफ़ी स्मॉल करंट होता है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम वोल्टेज, ये वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे, एक वोल्टेज ऐसी आएगी हमारे पास जो नी वोल्टेज कह देते हैं 0.74 सिलिकॉन। उसके बाद में हमारे पास आई बी है वो इंक्रीज़ करने लगेगा जैसे जैसे हम वी बी इंक्रीज़ करेंगे, ठीक है। और अलग अलग वी सी ई के लिए अलग अलग हमारे पास आई बी होगा, अलग अलग वी सी ई के लिए अलग अलग आई ई होगा हमारे पास। मतलब जो rate of change of I B है वो अलग अलग डिफरेंट होगा अलग अलग वी सी के। ये जो वी सी ई होगी हमारे पास ये होगी 20 वोल्ट, ये जो वी सी ई होगी हमारे पास ये होगी 10 वोल्ट, ये वी सी ई होगी हमारे पास 1 वोल्ट। यहाँ पे जस्ट उल्टा है, देखो यहाँ पे यदि वोल्टेज बहुत ज़्यादा, वी सी ई काफ़ी स्मॉल है, वी सी ई काफ़ी स्मॉल है, तो हमारा जो आई बी का जो रेट है, आई बी का जो स्लोप है चेंज होने का वी बी के साथ, वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगा, ठीक है। वी सी की वैल्यू हाई होने की वजह से जो रिकॉम्बिनेशन है बेस के अंदर, रिकॉम्बिनेशन है बेस के अंदर जो रिकॉम्बिनेशन होगा वो स्मॉल होगा। रिकॉम्बिनेशन स्मॉल होने की वजह से हम कह सकते हैं कि हमारी जो आई बी की वैल्यू है वो स्मॉल होगी, आई बी की वैल्यू है वो लेस होगी हायर वोल्टेज पे। जैसे जैसे वी सी की वैल्यू हम कम करते जाएंगे, आई बी की वैल्यू हमारी इंक्रीज़ करती जाएगी, ठीक है। लेकिन इसकी जो रेंज होगी वो माइक्रो एम माइक्रो एम्पियर में ही रहेगी, माइक्रो से ज़्यादा नहीं होगी इसकी रेंज, क्योंकि ये जो रीजन होता है वो, वो बहुत ज़्यादा थिन रीजन होता है, ठीक है। डेंसिटी भी बहुत कम होती है इम्प्योरिटीज़ की, टॉपिंग भी बहुत कम होती है यहाँ पे, ठीक है। तो जो करंट हैगा वो माइक्रो में रहेगा। और हमारा जो आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स होगा यहाँ पे वो क्या होगी, आउटपुट में हम क्या ड्रॉ करेंगे, हम ड्रॉ करेंगे आईसी करंट, ठीक है, और हम ड्रॉ करेंगे यहाँ पे किसके साथ में, वीसीई के साथ में, at constant, at constant IB, ठीक है, कांस्टेंट आईबी के लिए, ठीक है। हमारे पास यदि हम जीरो यहाँ से शुरू करें, जीरो यहाँ से शुरू करें हम, ठीक है, ये हमारा जीरो वोल्ट है, वी सी जीरो वोल्ट, तो ये यहाँ पे जो ग्राफ आएगा वो आई बी जीरो का तो लगभग ऐसा ग्राफ आएगा, I B equal to zero पे, ठीक है, I B equal to zero, मतलब हमारा जो आई सी है वो लगभग बीटा आई बी है। हम कह सकते हैं हमारा जो आई सी होगा वो भी बहुत ज़्यादा स्मॉल होगा। यदि आई बी जीरो है हमारा तो आई सी भी बहुत ज़्यादा हमारा स्मॉल होगा, ठीक है। जैसे जैसे आई बी की वैल्यू बढ़ती जाएगी, आई की वैल्यू बढ़ती जाएगी इस टाइप से, इस टाइप से ये ग्राफ होगा। ये लाइन लीनियर नहीं होगी जैसे पहले वाले ग्राफ में देखा था हमने, बहुत ज़्यादा लीनियर लाइन हो यहाँ पे, ठीक है। सैचुरेशन नहीं होगा यहाँ पे, वीसी की वैल्यू बढ़ेगी तो आईसी लगातार इंक्रीज होगा, ठीक है। और ये जो ग्राफ है अप होता जाएगा ऐसे, यहाँ पे लीनियर नहीं होगी जैसे पहले वाले आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स में हमारे पास लीनियर ऐसे इस टाइप से सैचुरेट हो रहा था, वो ऐसे सैचुरेशन नहीं होगा, वो इंक्रीज होगा लगातार, ठीक है। ये अलग अलग आईबी की वैल्यू पे होगा हमारे पास, ten micro ampere, twenty micro ampere, ऐसे बढ़ाते जाएंगे नाइन्टी माइक्रो एम्पियर। तो ये हमारे पास जो ग्राफ है ये होगा। ये जो रीजन होगा वो एक्टिव रीजन होगा और जो नीचे वाला रीजन है वो सेम कट ऑफ रीजन होगा, दोनों रिवर्स बायस में होंगे। Cut off region I B zero का मतलब कट ऑफ रीजन ही है वो, ठीक है। इनपुट जो हमारा सर्किट है वो भी फॉरवर्ड रिवर्स बायस में, ये हमारा सैचुरेशन रीजन होगा, दोनों फॉरवर्ड बायस में होंगे। यहाँ पे जो हमारा आईसी करंट है वो बिल्कुल ही जीरो हो जाएगा, जैसे ही वोल्टेज जीरो हुई वीसी तुरंत सैचुरेशन आ जाएगा वहाँ पे करंट में। सैचुरेशन नहीं, इन द सेंस कह सकते हैं हम, वो इंक्रीज होना, एकदम से इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा हमारे पास, ठीक है, जो आईसी करंट है। तो ये हमारे पास आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स होगी, ठीक है। यहाँ पे हम कह सकते हैं जो हम आईसीईओ होगा, जब हमारा आईबी जीरो है उस केस में हमारे पास जो करंट होगा वो सिर्फ लीकेज करंट होगा, कॉमन एमीटर करंट होगा ओपन बेस के केस में, वो beta plus one I C B O होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे जो करंट होगा beta plus one I C B O, या इसको हम कह सकते हैं बीटा की वैल्यू बहुत ज़्यादा लार्ज होती है तो हम कह सकते हैं beta I C B O, beta की वैल्यू काफ़ी लार्ज होती है तो हम कह सकते हैं जो हमारा आई सी होगा वो होगा बीटा टाइम्स आई सी बी ओ, ठीक है। तो ये हमारे पास आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स होगी। और जो रेजिस्टेंस होगा हमारे इसमें इनपुट करेक्टरिस्टिक्स में जो रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा हमारे पास, delta V B E upon delta I B at constant V C E, और हमारा जो आउटपुट रेजिस्टेंस होगा delta V C E upon delta I C, ठीक है। और ये होगा हमारे पास output resistance at constant I B. Input resistance काफ़ी स्मॉल होगा, ठीक ठीक है। इनपुट रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा स्मॉल होगा और जो आउटपुट रेजिस्टेंस होगा हमारा वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज होगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज पे, ठीक है, वोल्टेज गैप पे हाई पे ये जो लगभग कांस्टेंट हम कह सकते हैं, लगभग कांस्टेंट हो जाएगा, सैचुरेट हो जाएगा, इस टाइप से हमारा जो ग्राफ होगा, ठीक है। तो हाई आउटपुट रेजिस्टेंस होगा और लो इनपुट रेजिस्टेंस होगा।